नमस्कार, इस वीडियो में बात करेंगे एग्जामिनेशन फॉर्म के ऊपर, असाइनमेंट सबमिशन के ऊपर और साथ में बात करेंगे प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिशन के ऊपर और साथ में बात करेंगे रिजल्ट के ऊपर कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स को रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। तो इस वीडियो में बात करेंगे, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, एंड तक देखें। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और ignou के स्टूडेंट्स हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपको मिल सके। तो चलिए सबसे पहले उस नोटिफिकेशन की ओर चलते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि दिसंबर चौदह ट्वेंटी ट्वेंटी तो ignou की ओर से आज ही इस नोटिफिकेशन को जारी किया गया है। उससे पहले, इससे पहले भी ignou की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसमें कहा गया था कि स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाएगा। तो कौन-कौन से स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाएगा, अगर कोई स्टूडेंट्स प्रमोट होना नहीं चाहते हैं तो क्या उनको भी प्रमोट किया जाएगा? तो ऐसा नहीं है। अगर कोई स्टूडेंट्स को प्रमोट नहीं होना है तो आपका भी एक ऑप्शन आएगा। अगर कोई स्टूडेंट्स को प्रमोट होना है तो उनके लिए भी एक ऑप्शन आएगा। तो कहाँ पे ऑप्शन आएगा, सबसे पहले आपको एग्जामिनेशन फॉर्म में ही फिल कर देना होगा कि आप प्रमोट होना चाहते हैं या नहीं प्रमोट होना चाहते हैं। आपको एग्जामिनेशन फॉर्म में ही फिल कर देना पड़ेगा। एक ऑप्शन खुलेगी, इसमें आपको अगर आप प्रमोट होना चाहते हैं तो आपको यस क्लिक करना पड़ेगा, अगर आप प्रमोट होना नहीं चाहते हैं तो आपको नो क्लिक करना पड़ेगा। तो इससे सब साफ जाहिर हो गया था कि ignou फिर से एग्जामिनेशन फॉर्म की डेट को एक्सटेंड करेगा। तो यहाँ पर एग्जामिनेशन फॉर्म की डेट को फिर से एक्सटेंड कर दी गई है। आप इस नोटिफिकेशन के माध्यम से देख सकते हैं, जो कि आप देख रहे हैं the December 2020 term end examination to be held in the month of February 2020. The university has be therefore extended the last date of the submission of the following till 31 December 2020 for the convenience of the students. यहाँ पर यह बोला गया है कि सभी का डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है और 31 दिसंबर 2020 कर दिया गया है, जो कि आप फर्स्ट नंबर पॉइंट में देख सकते हैं। Online submission of examination form for the term end examination December 2020 to be held in February 2021। यहाँ पर यह बोला गया था, बोला गया है कि दिसंबर 2020 में एग्जाम होने वाला था तो उनको शिफ्ट करके फरवरी 21 में किया गया है, तो उसका भी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है और 31 दिसंबर 2020 कर दिया गया है। तो आप बिना विदाउट लेट फी 31 दिसंबर 2020 तक आप एग्जाम फॉर्म को फिल कर सकते हैं। दूसरा नंबर पॉइंट में submission of the assignments for the term end examination December 2020, तो आप दिसंबर 2020 एग्जामिनेशन के लिए आप असाइनमेंट को 31 दिसंबर 2020 तक सबमिट करवा सकते हैं और कर सकते हैं अपने स्टडी सेंटर में। तीसरा नंबर पॉइंट्स में submission of project report, field work journal dissertations E C P internship E T C for the term end examination December 2020। तो आप अपना प्रोजेक्ट को तो आप अपना प्रोजेक्ट को 31 दिसंबर 2020 तक सबमिट कर सकते हैं। तो इस नोटिफिकेशन में यही सब था। अब हम बात कर लेते हैं अगले नोटिफिकेशन की, जो कि आप देख रहे हैं कि रिजल्ट के ऊपर टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट जो कि जून 2020, तो उनका आज 25वां अपडेट कर दिया गया है और आज 14 दिसंबर 2020 को कर दिया गया है। तो जिस भी स्टूडेंट्स का अभी तक रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया था, तो आप अपना यहाँ से 9 डिजिट का इनरोलमेंट नंबर डाल के आप अपना रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आया तो सभी स्टूडेंट के साथ शेयर करें। जो स्टूडेंट्स का रिजल्ट अभी तक बाकी था और जो स्टूडेंट्स एग्जाम फॉर्म भरना चाहते हैं, प्रोजेक्ट सबमिशन करना चाहते हैं और असाइनमेंट सबमिशन करना चाहते हैं, तो उन सभी स्टूडेंट के साथ शेयर करें। तो बस इस वीडियो में इतना ही।